हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ और मैं नहा धो ली हूँ, कपड़े इधर धो के ड्रायर करके फैला रही हूँ। आज मुझे थोड़ा लेट हो गया, टाइम बोलूँ तो साढ़े दस पौने ग्यारह बजे का टाइम हो रहा है, क्योंकि मुझे सिर धुल के नहाना था और बाथरूम भी धोई हूँ, वॉशरूम धोई, वेसिंग सब कुछ धो के नहाना था, इसलिए थोड़ा टाइम लग गया। सिर धोना रहता है तो भी टाइम लगता है, जिस दिन बाल वाल धो तो टाइम लग ही जाता है। इधर मैं कपड़े सुखा रही हूँ, हल्की वाली धूप भी हो रखी है, देखिए कितनी तेज़ हवा चल रही है। मैं थोड़ा सा तैयार हो लूँगी। तैयार क्या होंगी, मैं लगाती हूँ अभी बेटनोवेट सी, छाई का प्रॉब्लम हो गया तो कुछ अभी बेटनोवेट सी मैं लगाती हूँ, कोई क्रीम नहीं लगा रही हूँ बहुत महीनों से। बहन बहुत महीने बोलूँ तो दो महीनों से मैं, दो महीना हो गया कोई क्रीम नहीं लगा रही हूँ, बस वही बेटनोवेट सी लगा रही हूँ। और मैं इधर लगा ले रही हूँ सिंदूर बिंदी, बस इतना ही करके फिर मैं चली जाऊँगी खाना खाने, क्योंकि मुझे लग गई है भूख। अब मैं जा रही हूँ खाना खाने, कंघी बाद में करूँगी। बेटनोवेट सी थोड़ा सा ऑयली होता है ना, इसलिए थोड़ा सा ऊपर से पाउडर लगा लेती हूँ, बस इतना ही रहता है मेरा। और इधर मेरा ड्रेसिंग टेबल का ड्रॉअर जो पकड़ के खोलते हैं ना, वो बहुत ढीला हो गया है और बहुत पुराना भी है फ्रेंड। मेरे शादी को बहुत साल हो गए, तो बहुत साल से ये ड्रेसिंग है तो थोड़ा पुराना भी हो गया और बच्चे भी थोड़ा छेड़छाड़ करते हैं, इधर उधर करते हैं, खोलते बंद करते रहते हैं, तो वो थोड़ा लूज हो गया है। और इधर बच्चे कर रहे हैं पढ़ाई, मैं आई किचन में, तो किचन की साइड में न देखिए ये लोग पढ़ रहे थे, तो ये देखिए मेरा बेटा बनाया है हनुमान जी और कृष्ण भगवान। तो ये बोल रहा था कि मम्मा मेरा फ़ोटो दिखा दो, मैंने बोला ठीक है चलो दिखाओ, तो वही दिखा रहा था। हनुमान जी बनाया था, कृष्ण भगवान। इधर मैं आ गई हूँ खाना खाने के लिए, लग गई है मुझे भूख, बहुत ज़्यादा टाइम हो गया है। क्योंकि मैं नाश्ता नहीं करती हूँ फ्रेंड, सिर्फ खाना खाती हूँ ना तो मुझे भूख लग जाती है। सिर्फ चाय पीती हूँ नाश्ता में, मैं बोलूँ तो सिर्फ चाय मेरा रहता है और कुछ भी नहीं खाती हूँ। और इसलिए मैं खाना दस साढ़े दस बजे ग्यारह बजे तक मैं खाना खा लेती हूँ। तो देखिए आज मैंने बनाया है अपना फेवरेट खाना। मैं बोलूँ तो बहुत दिनों के बाद मैंने अपना फेवरेट खाना बनाया है, मुझे बहुत अच्छा लगता है। आ, मुझे आलू उबाल के आलू सोयाबीन की सब्ज़ी और चावल और रोटी बनाई हूँ। ऐसा खाना मुझे पता नहीं क्यों बहुत अच्छा लगता है, सिंपल सा भी रहता है और टेस्टी भी लगता है। तो कभी-कभी बना लेती हूँ, मन करता है तो। इधर फ्रेंड मैं दिखाने के लिए आ गई हूँ आप लोगों को कि मेरे मेरे लिए हस्बैंड स्लीपर दिलवाए हैं, वो भी शादी के बाद पहली बार तीन ठो स्लीपर एक साथ दिलवाए हैं, नहीं तो एक बार में एक ठो बस दिलवाते थे। आज मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ, सच में पहली बार हुआ है ना मेरे साथ ऐसा। मैं शादी को मेरे बारह साल हो गए, बारह साल के बाद ये पहली बार ऐसा हुआ है कि मुझे एक साथ इतने सारे स्लीपर दिलवा दिए, और वो भी ज़बरदस्ती दिलवाए। मेरा एक ही लेने का मन था, लेकिन बोले नहीं तुम्हारे पास नहीं है, ख़त्म हो चुका है तो ले लो। मेरे सारे स्लीपर टूट चुके हैं और पुराने भी हो गए हैं, तो इसलिए दिलवा दिए।
और आप देख के बताना कि आप लोगों को इस तीनों में से कौन सा अच्छा लगा। मैं तीनों आप लोगों को दिखा रही हूँ। मैं गई थी खादिम्स खादिम्स के शोरूम से ली हूँ। मैं हमेशा खादिम्स का ही स्लीपर पहनती हूँ और वहीं से लेती हूँ। और सिविल लाइंस में है। और इधर मैं आ गई हूँ फ्रेंड अपना <clears throat> सूट बहुत दिनों से रखा हुआ था तो रोज़ आजकल आजकल मुझे आलस आ रहा था तो मैंने सोचा चलो आज सबकी छुट्टी है तो काम कम है, सब लोग नहा धो के खा पी के आराम कर रहे हैं तो मैं यही काम कर लेती हूँ। नहीं तो बच्चों को स्कूल ले लाने की टेंशन रहती है ना तो ये सब काम नहीं कर पाती हूँ। कि सब काम करने बैठ जाओ तो टाइम हो जाता है ना तो फिर भूल जा मतलब लेट होने लगता है जाने के लिए उनको लेने। तो जो सूट मुझे टाइट हो रहा है ना, जो पुराना है तीन चार साल पहले का, वो मुझे अब अभी आता ही नहीं है, इतना टाइट हो गया है क्योंकि मैं पहले से मोटी हो गई हूँ तो अब नहीं आता है तो उसको मैं खोल रही हूँ। और जो इस समय का सिलवाई हूँ ना तो वो अंदाज भर सिल दी हैं तो वो बिना माप का ही सिल दी हैं तो थोड़ा लूज है, उसको टाइट कर रही हूँ, कुछ जो समीज है उसको खोल रही हूँ खोलने बनाने वाला काम यही सब कर रही हूँ मैं, सिलाई वाला। और इधर सामने एक कमरा है ना तो उसी में हस्बैंड सोए हुए हैं, उनसे बात भी कर रही थी बीच बीच में कुछ कुछ बोल रहे थे तो उनकी बात भी सुन रही थी। और इधर मैं अपना कुर्ती का काम भी कर रही हूँ, क्योंकि ये सब का नए नए कुर्ती रखे हुए हैं, पहन ही नहीं पाती हूँ, बस टी शर्ट लोअर पहनती रहती हूँ, प्लाजो, कुर्ती और सूट वगैरह मैं पहन ही नहीं पाती हूँ। मुझे बड़ा आराम रहता है टी शर्ट और प्लाजो पहन लेती हूँ, ज़्यादातर मेरे वीडियो में मुझे टी शर्ट और प्लाजो में ही देखेंगे फ्रेंड। सूट में मैं बहुत कम दिखती हूँ, सूट पहनती हूँ बस ठंडी के मौसम में, पूरे गर्मी भर बस मेरा टी शर्ट ही चलता है। ठंडी जब मौसम आता है ना तब कुर्ती वगैरह डालती हूँ, या तो फिर बारिश वारिश होता है, ठंडा मौसम रहता है तब बाजू वाले कपड़े पहनती हूँ। नहीं तो दिन भर काम करना होता है ना तो गर्मी सी होने लगती है, फिर उलझन भी बहुत ज़्यादा होता है मुझे, मेरे साथ ऐसा है, इसलिए मैं नहीं पहनती हूँ। इतने सारे सूट रखे रह जाते हैं, छोटे हो जाते हैं, खोलना बनाना यही सब करना रहता है मुझे, और रखे रखे छोटे होने लगते हैं। छोटे का मतलब वही कि मैं मोटी हूँ अब दिन पर दिन पहले वाला कपड़ा तो रहता ही है सबके साथ ये दिक्कत कि पुराना कपड़ा आता नहीं है, फिर बाद में पहनने लगो तो थोड़ा बहुत तो बढ़ ही जाता है साइज। और वही मेरे साथ भी है, पहले से मैं मोटी हो गई तो इसलिए अभी इसको ढीला कसा कर रही हूँ। और अगर फ्रेंड आप लोगों को मेरा ब्लॉग पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर लेना फ्रेंड। आप लोग मुझे भी सपोर्ट कीजिए प्लीज़, क्योंकि मैं भी नई हूँ। आप लोग सपोर्ट करेंगे, लाइक करेंगे तो मुझे भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिलेगा फ्रेंड। और जैसे बाकी लोगों को आप सपोर्ट करते हैं वैसे मुझे भी सपोर्ट कीजिए, आप लोगों के सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है मुझे। और मैं क्योंकि कोई लाइक करता है ना तो बड़ा अच्छा लगता है देख के, खुशी मिलती है कि अगर कि मेरे वीडियो को लाइक मिल रहा है मतलब पसंद कर रहे हैं लोग देखने वाले। और इधर मैं ना सिलाई उलाई करने के बाद आ गई हूँ झाड़ू लगाने के लिए, क्योंकि धागा होगा थोड़ा सा गिर ही जाता है और बच्चे हैं तो थोड़ा बहुत गंदा करते हैं घर। मेरा शाम के टाइम चार बजे के लगभग झाड़ू लगाती ही हूँ, डेली का मेरा काम है, क्योंकि छोटे छोटे बच्चे हैं तो कुछ कुछ गिराते उराते रहते हैं, खाते पीते हैं तो कुछ ना कुछ गंदा तो हो ही जाता है। इधर हस्बैंड पढ़ा रहे हैं बेटी को, उसकी उसका एग्ज़ाम है तो वही तैयारी करवा रहे हैं, ऐसे ही सो के उसको पढ़ाते रहते हैं छुट्टी वाले दिन। और इधर मैं लगा रही हूँ झाड़ू। झाड़ू लगाने के बाद फिर मैं कोई और काम करूँगी, दूसरा काम, बर्तन वर्तन धोना, चाय बनाना, ये सब काम करती हूँ, करना बाकी है अभी मेरा। और फ्रेंड देखिए मेरा मनी प्लांट अगर आप लोगों को फ्रिज पे दिख रहा हो तो कितना बढ़ गया और कितना खूबसूरत लग रहा है ना, बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। अभी बारिश का मौसम है तो तेज़ी से बढ़ भी रहा है, बहुत अच्छा लगता है मुझे मनी प्लांट का पौधा। और मैं बालकनी में भी लगाई हूँ, सारे कमरों में मेरे लग गया है झाड़ू। अब मैं इसे किचन में लगा लूँगी, बस हो जाएगा। किचन में आती हूँ तो ऐसा लगता है कि मेरे घर में झाड़ू लग चुका है, अच्छी वाली फीलिंग आने लगती है कि चलो साफ़ सुथरा हो गया घर। झाड़ू लगा ली। और इधर देखिए फ्रेंड, मैं सुबह से शैम्पू करके नहाई हूँ, लेकिन कंघी नहीं की, ऐसे ही बस क्लचर लगा के दिन भर घूम रही हूँ। अब शाम हो गया, शाम को मैं बोलूँ तो पाँच बजे का टाइम हो रहा है और इधर मैं पाँच बजे के लगभग मैं आई हूँ कंघी करने। और शाम हो गया है तो झाड़ू वाड़ू लगा ली, बर्तन भी धो ली हूँ। फिर उसके बाद अब मैं कंघी करके थोड़ा सा तैयार हो जाऊँगी, फिर उसके बाद बनाऊँगी चाय अपने लिए और सासू माँ के लिए। बाल बहुत तेज़ी से झड़ रहे हैं, बहुत ज़्यादा वाला बाल झड़ रहा है एकदम। देखिए मैं बाल ही नहीं झाड़ती हूँ, नीचे का तो बहुत कम झाड़ती हूँ क्योंकि इतना ज़्यादा झड़ता है ना कि झाड़ने का मन ही नहीं करता है। तो ऐसे ही है, जूड़ा बना के रखती हूँ घर में, ऐसे ही रहता है मेरा, मुझे कंफर्टेबल लगता है। जूड़ा बना के रखती हूँ ना तो बहुत गर्मी में आराम भी रहता है, बाल इधर उधर निकलता है ना तो बड़ा मुझे उलझन होने लगता है, क्योंकि दिन भर काम करना है तो बाल बनाऊँगी कि काम करूँगी, इसलिए मैं जूड़ा बना के दिन भर रखती हूँ। और और जो झड़े हुए बाल हैं ना तो आगे छोटे छोटे से निकल जाते हैं, तो मैं क्लिप लगा के दिन भर रखती हूँ। जो पिन आता है ना वही पिन लगा लेती हूँ बंद करने वाला। और हल्का फुल्का सा मैं मेकअप कर लूँगी। वही मेकअप में काजल बिंदी का बिंदी तो सुबह में ही लगाई हूँ, काजल और लिपस्टिक, बस यही अलग से कर रही हूँ, बाकी तो सब सुबह का ही जैसे की थी वैसे ही है। और ये बेटा आ गया है, शाम का टाइम है तो बोल रहा है मम्मा मुझे कल स्कूल नहीं जाना है, स्कूल जाना नहीं चाहता है, पता नहीं क्यों बहुत रोता है, अभी तो बहुत रोने लग गया है। पहले तो डेली जाता था, अभी चार पाँच दिन से क्या एक सप्ताह से बहुत रो रहा है। तो वही मैं उसके ऊपर गुस्सा कर रही हूँ कि नहीं जाना है तो मुँह बना रहा है कि नहीं मुझे नहीं जाना है। तो मैंने बोला चलो ठीक है, पापा आएंगे तो पूछ लेना कि जाना है कि नहीं जाना है। इसको देखे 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 रोने लग गया, ऐसे ही है इसका। और फिर मैं आ गई हूँ किचन में फ्रेंड, चली गई थी मार्केट और लेके आई हूँ गोलगप्पे, दिख के मैं दिखा रही हूँ क्योंकि मेरे हस्बैंड ने मुझे बहुत सारा स्लीपर दिलवा दिया, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा खुश हो गई। इतने में हम औरतों का होता है ना कि छोटी छोटी खुशियों में ही, छोटी छोटी चीज़ों में ही खुश हो जाते हैं। मेरे साथ भी ऐसे ही है जैसे बाकी लोगों के साथ है। ऐसा पहली बार हुआ है इसलिए मैं बहुत खुश हूँ कि चलो हस्बैंड ने मुझे अच्छा अच्छा सा स्लीपर दिलवा दिया, तो आज इन लोगों को अच्छा सा बना के खिला देती हूँ। और मार्केट गई थी, मेरा बहुत दिन से मन भी कर रहा था तो गोलगप्पे ले आई, सौ पीस लाई हूँ क्योंकि हम चार पाँच लोग हैं तो थोड़ा सा बच भी बचा भी देंगे, पूरा सौ पीस कहाँ खाया जाएगा। और इधर मैं बना रही हूँ पानी, और छोले उबाल के गई थी, चना और आलू। और इधर हस्बैंड पानी बनवाने में मेरी हेल्प कर रहे हैं, बोल रहे हैं कि मैं ज़्यादा टेस्टी बनाता हूँ तो मेरे से पूछ के बनाओ, मेरी निगरानी में कुछ कमी होगा तो बताना, आ, मैं बताऊँगा, मतलब मैं चख के बताऊँगा। तो हम कहे ठीक है आप भी रहिए, फिर वही थोड़ी सी हेल्प कर रहे हैं, नमक वगैरह मिला रहे हैं उसमें। मैं मना कर रही हूँ फिर भी उसमें नमक मिला रहे हैं, क्योंकि मैंने बोला कि आलू उबाल के मैं बनाई हूँ, अरे आलू में नमक डाल के उबाली हूँ, तो भी कह रहे हैं नहीं थोड़ा सा और नमक मिलाना है इसमें, मिला दिए। तो वही मैं गुस्सा कर रही थी। और इधर मैं पानी तैयार कर रही हूँ, पुदीना और धनिया पत्ती पीस दी हूँ, लहसुन अदरक और हरा मिर्च इतना पीस के पानी में घोल दी हूँ। और इमली का पानी है, जीरा पाउडर, काला नमक, सफ़ेद नमक, ये सब मिला के पानी तैयार कर ली हूँ। इधर बाबू मेरा बैठा है, बेटी और इनकी दादी दोनों लोग गए हैं दूध लेने के लिए। तो हस्बैंड बोले कि चलो हम लोग खाते हैं, उनके लिए अलग से निकाल दो, फिर वो लोग आएंगे तो अपना खाएंगे, क्योंकि गोलगप्पे देख के सबका मन करने लगता है, कोई रह नहीं पाता है। तो चलिए फिर फ्रेंड मैं यहीं पे ब्लॉग का एंड करूँगी। अगर ब्लॉग पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। देखिए बहुत ज़्यादा टेस्टी बना था पानी। और ऐसे ही हम लोग अपना छोटे छोटा सा परिवार है, छोटी फैमिली में खुश रहते हैं और ऐसे ही अपना एंजॉय करते रहते हैं। इनकी अभी तो दादी भी आई हुई हैं, नहीं तो वो इन इनके दादा और दादी दूसरे जगह रहते हैं। हम लोग बस हस्बैंड मेरे, मैं, मेरे बच्चे, हम लोग साथ में रहते हैं। तो वो अभी आई हैं, अभी रहेंगे हमारे साथ।
उन लोग के लिए अलग से प्लेट में मैं निकालती हूँ, वो लोग आएँगे तो अपना खाएँगे और हम लोग इधर एंजॉय कर रहे हैं। चलिए बाय बाय।